नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, उसके देखने भर से आ जाती थी चेहरे पर रौनक, उसके देखने भर से आ जाती थी चेहरे पर रौनक, और वो पगली समझ बैठी कि बीमार गालिब का हाल अच्छा है। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। मैं प्रदीप कुमार आपके लिए एक और बेहतरीन लेक्चर लेकर आया हूँ। प्यारे बच्चों, आज है ना जय माँ सरस्वती का नाम लेके लेक्चर की शुरुआत करते हैं। प्यारे बच्चों, आजकल ना थोड़े से डीप लेवल के क्वेश्चन आने लग गए हैं। जैसे हरियाणा के राज्यपाल में ये आ गया था, किस राज्यपाल की कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई थी। आपने पढ़ा होगा वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती, जिनका कार्यकाल सबसे लंबा राज्यपाल के रूप में कार्यकाल था। तो उसी प्रकार प्यारे बच्चों, आज हरियाणा के डिप्टी सीएम उप मुख्यमंत्री के बारे में भी डिटेल से पढ़ेंगे। जय मां सरस्वती का नाम लेके आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। आज फुल डिटेल से हम पढ़ेंगे हरियाणा के उप मुख्यमंत्री, हरियाणा के के उप मुख्यमंत्री, हरियाणा के किस उप मुख्यमंत्री ने सन्नो देवी को चुनाव हराया था, कौन लगा सात बार मतलब विधायक रह चुका था रोहतक से, कौन चरखी दादरी से तीन बार विधायक था। कुछ डिटेल पढ़ेंगे। पूनम नमस्ते, Priya good afternoon, Seema good afternoon, नमस्ते प्रिया जी। ठीक है, तो आज हरियाणा के उप मुख्यमंत्री डिप्टी सीएम पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, जब हरियाणा बना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से लेकर अभी दो हज़ार इक्कीस तक है ना, हरियाणा में टोटल छह उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा सत्रहवां राज्य बना, अठारहवें संविधान संशोधन के तहत बना। पंजाब का पैंतीस पॉइंट एक आठ परसेंट हिस्सा हरियाणा को मिला और हरियाणा में विधानसभा की चौवन सीटें हुआ करती थी। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक है ना, कितने उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं? तो कितने रह चुके हैं प्यारे बच्चों, कितने उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं? तब आपका आंसर क्या होगा, कितने रह चुके हैं टोटल? तो कितने रह सके हैं, छह रहे हैं। ओके, राम राम सर भी चरणों को छू कर प्रणाम करती हूँ। अरे मिसेस सुमन जी, ऐसी बात नहीं है। Anita Saini good afternoon, Renu Mathur good. Last में प्यारे बच्चों मैं आपके सभी बच्चों के कमेंट लूंगा, एक बार लेक्चर को कैरी करते हैं। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से दो हज़ार इक्कीस तक छह उप मुख्यमंत्री हरियाणा में रह चुके हैं। उनमें से आज पढ़ेंगे दो तो ऐसे उप मुख्यमंत्री थे आगे चलकर हरियाणा के क्या बने थे, वो सीएम बने थे। तो ये भी डिटेल में पढ़ेंगे प्यारे बच्चों। हरियाणा का पहला उप मुख्यमंत्री है ना चांद राम होता था। कौन होता था प्यारे बच्चों? चांद राम हरियाणा के क्या रहा करते थे? चांद राम हरियाणा के पहले उप मुख्यमंत्री रहा करते हुए थे। और प्यारे बच्चों, चांद राम का संबंध पूछे तो कहाँ से होता था? झज्जर से होता था। चांद राम का संबंध कहाँ से होता था? झज्जर से होता था। ये हरियाणा के पहले क्या रहे थे?
उप मुख्यमंत्री रहे थे हरियाणा के। ये HSSC ने पूछा था पहले उप मुख्यमंत्री कौन हुए थे? चांद राम। प्यारे बच्चों बता देता हूँ, संविधान में ना उप मुख्यमंत्री पद का कोई वर्णन संविधान में नहीं मिलता उप मुख्यमंत्री पद का। जिसे प्यारे बच्चों वो बचपन में हम साइकिल रखा करते थे ना, एक साइकिल आती थी, बीच में एक छोटी सी गद्दी होती थी, तो वो उसका कोई महत्व नहीं होता था, कोई रोते हुए बच्चे को बिठा देते थे, बेटा तू इस गद्दी पर बैठ जा, साइकिल चला ले। वैसे ही उप मुख्यमंत्री का पद है, रोते हुए बच्चे को खिलौना देकर चुप करवाने वाला पद है। सर मेरे पास एक्स्ट्रा नंबर नहीं है, क्या ग्राम सचिव में नहीं होगा? क्यों नहीं होगा सीमा गुजर जी, मेहनत करो, ठीक है। ये परसेंटाइल के फार्मूले में हंड्रेड वन परसेंट है, चेंज होगा, चिंता मत करो, आपका जरूर होगा। सर सोशियो इकोनॉमिक के नंबर फॉर्म फिल करते हैं तब फिल करवा लेते हैं, घर में गवर्नमेंट जॉब है या नहीं, पापा है या नहीं, प्लीज़। ये प्रिया जी अगर किसी ने गलती से भर दिया है ना तो वो अब वापस भी ले सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, टेंशन है मत लो उस चीज़ की। प्रीति जी गुड आफ्टरनून। चांद्र, इनका संबंध कहाँ से होता था? झज्जर से होता था। और प्यारे बच्चों ये ना हरियाणा के पहले उप मुख्यमंत्री कब बने थे? उन्नीस सौ सड़सठ में चांदराम पहले उप मुख्यमंत्री बने। उस टाइम प्यारे बच्चों मुख्यमंत्री पूछे तो कौन होते थे? उस टाइम मुख्यमंत्री होते थे हरियाणा के राव वीरेंद्र सिंह होते थे। कौन होते थे मुख्यमंत्री हरियाणा के? राव वीरेंद्र सिंह हरियाणा के उस टाइम सीएम होते थे, मुख्यमंत्री होते थे। कौन होते थे? राव वीरेंद्र सिंह हरियाणा के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। और भी क्वेश्चन आ सकता है, राव वीरेंद्र सिंह हरियाणा के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री होते थे। पहले गैर कांग्रेसी क्या हुआ करते थे? मुख्यमंत्री हुआ करते थे राव वीरेंद्र सिंह। उगता हुआ सूरज इनका निशान होता था। और किस पार्टी से संबंध रखते थे? हरियाणा विशाल पार्टी से संबंध रखते थे। राव तुलाराम के वंशज थे। और हरियाणा विशाल पार्टी हरियाणा के इतिहास की पहली क्षेत्रीय पार्टी रहेगी। तो हरियाणा विशाल पार्टी को क्या कहा जाता है? ये हरियाणा के इतिहास की क्या रहेगी? पहली क्षेत्रीय पार्टी रहेगी। ठीक है सर जी, एक्स्ट्रा नंबर का क्या चक्कर है? आप टेंशन मत लो, आप है ना अभी प्रिपरेशन पर ध्यान दो, ठीक है। एक्स्ट्रा नंबर वाला चक्कर छोड़ दो अभी, है ना जो चीज़ें अपने हाथ में मेहनत है, ये परसेंटाइल के फार्मूले में हंड्रेड वन परसेंट है, बदलाव होगा लिख कर देता हूँ, लेकिन आप मेहनत करो। कहीं आपने अब ग्राम सचिव में ये सोच लिया मेरे एक्स्ट्रा नहीं है तो मैं ना करूँ, फिर प्यारे बच्चों पंगा हो जाएगा। ठीक है, मेहनत करो और चिंता मत करो। पहले गौर गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री के टाइम में चांदराम बने थे। चांदराम का सम, जन्म, जन्म उन्नीस सौ तेईस में हुआ था और दो हज़ार पंद्रह में चांदराम की क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई। तो चांदराम हरियाणा के क्या थे? पहले उप मुख्यमंत्री हुआ करते थे। कब बने थे? उन्नीस सौ सड़सठ में ये पहले क्या बने थे? उप मुख्यमंत्री बने थे चांदराम। और चांदराम का संबंध कहाँ से है? झज्जर से है। और उन्नीस सौ सड़सठ में राव वीरेंद्र सिंह के टाइम में चांदराम क्या रहे थे? उप मुख्यमंत्री रहे थे। अब आते हैं प्यारे बच्चों हरियाणा के जो दूसरे उप मुख्यमंत्री थे ना, वो डॉक्टर मंगल सेन थे। कौन थे? डॉक्टर मंगल सेन हरियाणा के ना दूसरे क्या थे? उप मुख्यमंत्री कौन होते थे? डॉक्टर मंगल सेन होते थे। और डॉक्टर मंगल सेन है ना प्यारे बच्चों, इनसे क्वेश्चन आता है, ये रोहतक से ना सात बार विधायक रह चुके हैं। रोहतक से सात बार क्या रह चुके थे? विधायक रह चुके थे। बहुत इंपॉर्टेंट है इनका संबंध रोहतक से। और रोहतक से ना डॉक्टर मंगल सेन है ना कितनी बार विधायक रह चुके हैं? तो डॉक्टर मंगल सेन है ना रोहतक से सात बार विधायक रह चुके हैं। ये आगामी एग्जाम में, ओके सचिन जी आज ही बात हो जाएगी। रोहतक से डॉक्टर मंगल सेन कितनी बार प्यारे बच्चों विधायक रह चुके हैं, बहुत बड़ी बात होती है सात बार। एक बार कहते हैं इन्होंने ना जो हरियाणा की पहली विधानसभा अध्यक्ष थी ना श्रीमती सन्नो देवी, कौन थी? श्रीमती सन्नो देवी को भी इन्होंने क्या हरा दिया था? चुनाव हरा दिया था। इन्होंने सन्नो देवी को भी क्या हरा दिया था? चुनाव हरा दिया था। इन्होंने किसको चुनाव हरा दिया था? श्रीमती सन्नो देवी को भी चुनाव हराने का काम किसने किया था? तो श्रीमती सन्नो देवी को भी चुनाव हरा दिया था। किसने हरा दिया था? डॉक्टर मंगल सेन ने हरा दिया था। रोहतक से ये कितनी बार विधायक रह चुके हैं? सात बार क्या रह चुके हैं? रोहतक से ये विधायक रह चुके हैं। और ये डिप्टी सीएम प्यारे बच्चों उन्नीस सौ पिचहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर तक ये हरियाणा के क्या रहे थे? ये प्यारे बच्चों डिप्टी सीएम रहने का काम करते हैं। एक बार एग्जाम में प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन HSSC ने पूछने का काम किया था। मैं कहता हूँ कोई भी क्वेश्चन HSSC पूछे ना, एक बार पूछे तो दूसरी बार वो पक्का बनेगा, उस टाइम आपका गलत है नहीं होना चाहिए। उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्यासी तक, यहाँ प्यारे बच्चों पिचहत्तर से सतहत्तर तक अलग है, उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्यासी तक रहे थे। ये कब से कब तक रहे थे? उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्यासी तक रहे थे। चौधरी देवीलाल के टाइम में थे। उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर उन्नीस सौ उन्यासी तक है ना ये हरियाणा के क्या रहे थे? उप मुख्यमंत्री। तो इनके टाइम में मुख्यमंत्री पूछे ना कौन होते थे, तो इनके टाइम में मुख्यमंत्री चौधरी देवीलाल होते थे। कौन होते थे? चौधरी देवीलाल है ना इनके टाइम में मुख्यमंत्री हुआ करते थे। तो प्यारे बच्चों डॉक्टर मंगल सेन है ना, इनका संबंध किस पार्टी से पूछा जा सकता है, तो इनका संबंध है ना आर एस, जैसे ये किस से जुड़े हुए थे? आर एस एस से जुड़े हुए थे, राष्ट्रीय स्वयं सेवक से जुड़े हुए थे। ये राष्ट्रीय स्वयं सेवक से जुड़े थे। तो हरियाणा में आरएसएस का प्रचार करने का श्रेय भी किसको गया था? डॉक्टर मंगल सेन को। HSSC है ना, इसने एक बार पूछा कि आरएसएस है ना इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो आरएसएस की आज ही, ओके शर्मा जी आज ही बात करके कल से करवाते हैं, ठीक है। तो आरएसएस की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय स्वयं सेवक दल की स्थापना उन्नीस सौ पच्चीस में हुई थी। ये क्वेश्चन आता है कि आरएसएस की स्थापना कब हुई थी प्यारे बच्चों, तो आरएसएस की स्थापना कब हुई थी?
1925 में किसकी स्थापना हुई थी? आरएसएस की स्थापना हुई थी। आगामी एग्जाम में ये डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक दल से संबंध रखते हैं। सात बार रोहतक से विधायक रह चुके हैं डॉक्टर मंगल सेन। श्रीमती सन्नो देवी को चुनाव हराया। आरएसएस से इनका क्या था संबंध था। ये चौधरी देवीलाल के टाइम में उप मुख्यमंत्री बने। आपको पता है प्यारे बच्चों 1977 में हरियाणा में जब दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा था बनारसी दास गुप्ता के टाइम में, बाद में चौधरी देवीलाल सीएम बने थे। तो चौधरी देवीलाल के टाइम में उप मुख्यमंत्री कौन होते थे? Doctor Mangal Sen. Lab attendant का एग्जाम अभी तक प्रॉपर कोई डेट है आई नहीं, आते ही मैं अनाउंस करता हूं प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है प्यारे बच्चों, तीसरे बनारसी दास गुप्ता कौन थे? बनारसी दास गुप्ता। तो बनारसी दास गुप्ता का संबंध प्यारे बच्चों भिवानी से था। बनारसी दास गुप्ता का संबंध कहाँ से होता था? भिवानी। इनके बारे में गजब फैक्ट है। बनारसी बनारसी दास गुप्ता हरियाणा के प्यारे बच्चों मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और हरियाणा के विधानसभा विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं, विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं और ये प्यारे बच्चों पत्रकार भी रह चुके हैं। इन चारों से HSSC ने क्वेश्चन पूछा है। मुख्यमंत्री प्यारे बच्चों 1975 से लेकर 1977 तक उप मुख्यमंत्री बने थे। बाद में 1990 में ये एक बार दोबारा मुख्यमंत्री बने थे। उप मुख्यमंत्री उन्नीस सौ सत्तासी से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक ये क्या रहे थे? उप मुख्यमंत्री रहे थे। और उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में क्या रहे थे ये? विधानसभा अध्यक्ष भी रहे थे। उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में क्या रहे थे ये? विधानसभा अध्यक्ष भी रहे थे। और उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में ना इनका एक समाचार पत्र पूछा जाता है, हरियाणा केसरी किसका समाचार पत्र होता था? तो वो बीडी गुप्ता का होता था। बनारसी दास गुप्ता को किस नाम से जाना जाता है? बीडी गुप्ता के नाम से भी जाना जाता है। जैसे बीडी शर्मा, भगवत दयाल शर्मा आता है, ऐसा ही क्वेश्चन आता है। पूजा जी हेलो, ठीक है, वेलकम, ओके शर्मा भाई, ठीक है। तो बनारसी दास गुप्ता का संबंध भिवानी से था। ऐसे व्यक्ति थे प्यारे बच्चों, हरियाणा के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं, पत्रकार भी रह चुके हैं। इनका संबंध कहाँ से होता था? भिवानी से होता था। उन्नीस सौ पिचहत्तर से सतहत्तर तक ये मुख्यमंत्री थे। और हरियाणा में ना ये पूछा जाता है आर्टिकल 356 का दूसरी बार किसके टाइम में प्रयोग हुआ? तो दूसरी बार प्यारे बच्चों बनारसी दास गुप्ता के टाइम में हुआ था। बनारसी दास गुप्ता के टाइम में प्रयोग हुआ था। और बनारसी दास गुप्ता के टाइम में 1977 में हरियाणा में दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा। राष्ट्रपति शासन के तुरंत बाद है ना चौधरी देवीलाल है ना हरियाणा के क्या बनते हैं? सीएम बनते हैं। तो ये क्वेश्चन आता है, बनारसी दास गुप्ता का संबंध भिवानी से था। हरियाणा के मुख्यमंत्री 1975 से 70 तक बने, बाद में 1990 में बने थे और उप मुख्यमंत्री उन्नीस से नवासी तक बने थे। विधानसभा अध्यक्ष उन्नीस सौ बहत्तर से तिहत्तर तक पत्रकार रहे हैं, हरियाणा केसरी के रहे हैं, ठीक है। कल मैं छुट्टी पे था आरती जी, कल छुट्टी पे था, आज लेते हैं। रोहित बुरा गुरुजी कल सिस्टर का बर्थडे में बिजी थे क्या? कल वैसे बर्थडे प्यारे बच्चों मनाया तो नहीं था, लेकिन मैं कल यहाँ नहीं था, घर ही था मैं, ठीक है। नमस्ते नमस्ते पूनम जी नमस्ते, ठीक है। तो विधानसभा अध्यक्ष उन्नीस सौ बहत्तर से तिहत्तर तक रह चुके हैं। पत्रकार किसके रह चुके हैं? हरियाणा केसरी के रह चुके हैं। कौन? बनारसी दास गुप्ता। संबंध पूछे तो बनारसी दास गुप्ता का कहाँ से होता था? भिवानी से बनारसी दास गुप्ता का क्या हुआ करता था संबंध होता था। यहाँ से आगामी एग्जाम में क्वेश्चन है, आगामी एग्जाम में यहाँ से पूछे जाएंगे। बनारसी दास गुप्ता है ना, ये प्यारे बच्चों इनसे क्वेश्चन बहुत आते हैं। एक है डॉक्टर हुकम सेन, डॉक्टर हुकम, ठीक है, हुकुम सेन, हुकुम सिंह, ठीक है, हुकुम सिंह का संबंध है ना प्यारे बच्चों, इनका पूरा नाम हुकुम सिंह फोगाट आ सकता है। ये चरखी दादरी से थे। इनका संबंध पहले इनका संबंध भिवानी से बताया जाता है, लेकिन ना ये इनका संबंध कहाँ से था? चरखी दादरी से था। ये भी प्यारे बच्चों हरियाणा के क्या रह चुके हैं? हरियाणा के मुख्य मंत्री भी रह चुके हैं और हरियाणा के उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री और हरियाणा के उप मुख्यमंत्री कौन रह चुके हैं? तो हुकुम सिंह है ना, हरियाणा के सीएम भी रह चुके हैं और हरियाणा के डिप्टी सीएम भी रह चुके हैं प्यारे बच्चों। और कहते हैं ये चरखी दादरी से तीन बार विधायक भी रह चुके हैं। ये चरखी दादरी से तीन बार, ये चरखी दादरी से तीन बार क्या रह चुके हैं? विधायक भी रह चुके हैं। चरखी दादरी से कितनी बार विधायक रह चुके हैं? तो फोगाट ढानी से इनका संबंध था, डॉक्टर हुकुम सिंह फोगाट के नाम से ये जाने जाते हैं, ठीक है। बोलिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आती जी, मैं देखता हूँ, ठीक है। अरे कोई बात नहीं, ऐसे हाथ जोड़ के थोड़ी होता है। गुरुजी अभी किसी बुक पर आपका वर्क चल रहा है क्या? हाँ वो आएगी तब बता देंगे। Suman good afternoon, Dinesh Kumar Ram Ram sir ji. तो हुकुम सिंह है ना, इनका संबंध पूछे पहले बच्चों इसका संबंध भिवानी से माना जाता था, क्योंकि चरखी दादरी जिला नहीं बना था। चरखी दादरी HSSC मानती है दिसंबर 2015 में बना, तब से इनका संबंध कहाँ से हो जाएगा? भिवानी से हो जाएगा। दिसंबर 2016 का सुना होगा चरखी दादरी के बारे में आपने। तो हुकुम सिंह का संबंध कहाँ से हो जाएगा प्यारे बच्चों? इनका संबंध दादरी से हो जाएगा। ये मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में ना, ये क्या रहे थे? हरियाणा के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। तो प्यारे बच्चों इनसे ज़्यादा डिटेल में नहीं आएगा, इनसे आएगा हुकुम सिंह का संबंध कहाँ से है? चरखी दादरी या हरियाणा का ऐसा कौन सा सीएम या डिप्टी सीएम था जो चरखी दादरी से तीन बार विधायक रह चुका है? तो चरखी दादरी से तीन बार विधायक कौन रह चुके हैं? ठीक है गुरुजी पंद्रह दिन रह गए हमारे लिए जहां तक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे से नहीं लेंगे। Poonam sir ji Hindi static GK इन सब की क्लास अपलोड, स्टैटिक जीके की क्लास प्यारे बच्चों मेरी अपलोड है पूनम जी इस बैच में। बबीता नमस्ते, ठीक है।
हाँ गोपालक भी कहा जाता है, आरती जी इनको सही है, गोपालक भी कहा जाता है गुरुजी, ठीक है। इनको किस नाम से जाना जाता है? गोपालक के उपनाम से इनको जाना गया था, ठीक है, हुकुम सिंह को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को और मूव करते हैं प्यारे बच्चों। हुकुम सिंह के बाद है ना चंद्रमोहन बिश्नोई। कौन है? चंद्रमोहन, चंद्रमोहन बिश्नोई, चंद्रमोहन बिश्नोई, ठीक है। चंद्रमोहन बिश्नोई है ना, पूछा जाएगा ये किसके बेटे हैं, तो ये चौधरी भजन लाल जी के बेटे हैं। चौधरी भजन लाल जी के बेटे का नाम क्या था? चौधरी भजन लाल जी के बेटे का नाम क्या था? चंद्रमोहन बिश्नोई। और चौधरी कुलदीप बिश्नोई के बड़े भाई है ये। ये किसके बड़े भाई है? चौधरी कुलदीप बिश्नोई के क्या है ये बड़े भाई है चंद्रमोहन बिश्नोई। और प्यारे बच्चों ये है ना 2005 में ना क्या बने थे? 2005 में ना ये क्या बने थे? हरियाणा के मतलब डिप्टी सीएम बने थे, चंद्रमोहन बिश्नोई बने थे। और चंद्रमोहन बिश्नोई का विधानसभा क्षेत्र प्यारे बच्चों इनका किसी टाइम में गढ़ माना जाता था, कालका माना जाता था, लेकिन इस बार कांग्रेस सरकार ने इनको कालका से टिकट न देकर पंचकुला से टिकट दी और पंचकुला से ना इनको चुनाव हरा दिया ज्ञानचंद गुप्ता ने। किसने हराया? ज्ञानचंद गुप्ता। किस विधानसभा में गुरुजी? चौदहवीं विधानसभा में ना इनको कालका से चुनाव हरा दिया था ज्ञानचंद गुप्ता ने, इनको पंचकुला से चुनाव हरा दिया। लेकिन इनका पहले गढ़ कौन सा हुआ करता था? हमेशा कालका से जीते हैं, लेकिन इस बार इनको पंचकुला से टिकट दिया गया चौदहवीं विधानसभा में। जो वर्तमान चौदहवीं विधानसभा में जो विधानसभा अध्यक्ष कौन है, तो चौदहवीं विधानसभा में जो विधानसभा अध्यक्ष है वो ज्ञानचंद गुप्ता है। इन्होंने इनको चुनाव हराने का क्या किया था, काम किया था। तो ये कौन थे? चौधरी भजन लाल जी के क्या थे? बेटे थे, और इस बार चुनाव हार गए। और इनके जो भाई है कुलदीप बिश्नोई, वो वर्तमान में कहाँ से विधायक है? आदमपुर से विधायक है। तो चौधरी भजन लाल जी का भी विधानसभा क्षेत्र कौन सा हुआ करता था? तो चौधरी भजन लाल जी का भी विधानसभा क्षेत्र आदमपुर हुआ करता था। अभी आदमपुर में है ना चौधरी भजन लाल जी की क्या बनाई गई है, एक प्रतिमा बनाई गई है। अभी आदमपुर में चौधरी भजन लाल जी की क्या बनाई गई है, एक फोटो बनाई गई है। कहाँ से बनाई है? हाँ वो करवा दूंगा बबीता जी, वो भी क्वेश्चन करवा दूंगा, इतना ज़्यादा टेंशन मत लेना, इतने ज़्यादा वहाँ से क्वेश्चन आने की उम्मीद कम है। तो आदमपुर में ना इनकी क्या बनाई गई है, एक बहुत ऊंची प्रतिमा भी इनकी बनाई गई है आदमपुर में अभी, तो चौधरी भजन लाल जी की। तो ये चौधरी भजन लाल जी के क्या होते थे, बेटे होते थे चौधरी चंद्रमोहन बिश्नोई। 2005 में उस टाइम प्यारे बच्चों क्या था, चौधरी भजन लाल जी के नेतृत्व में ना कांग्रेस ने बहुत ज़्यादा 60 प्लस सीटें जीत ली। चौधरी भजन लाल को सीएम बनना था, लेकिन सोनिया गांधी ने अचानक भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नाम क्या कर दिया था, प्रस्तावित कर दिया था। ओके राजवीर जी बना दूंगा वीडियो। सर क्लास ना तो अपलोड हो रही है ना, कौन सी क्लास अपलोड नहीं हो रही पूनम जी? सारी तो क्लास है, इसीलिए तो साथ में सारा का सारा पूनम रिकॉर्डेड बेस दिया गया है आपको, ताकि कोई भी प्यारे बच्चों को कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। हाँ कैट वाले में रोहित कर देंगे, ठीक है। और नहीं हुई तो पूनम जी आज सभी टीम को लगाकर सारी क्लासें अपलोड करवा देता हूँ जिस बैच की भी रहती है पेंडिंग, ठीक है। तो टेंशन मत लो। तो ये चौधरी चंद्रमोहन बिश्नोई है ना, इनका संबंध कहाँ से था? इनका संबंध, हाँ अपलोड आतो आती हो जाएगी, ठीक है। तो ये विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं, ये नहीं विधानसभा अध्यक्ष नहीं रह चुके हैं, चंद्रमोहन बिश्नोई है ना हरियाणा के डिप्टी सीएम रह चुके हैं। क्या रह चुके हैं? डिप्टी सीएम रह चुके हैं। अब बात आती है प्यारे बच्चों, लास्ट है ना हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला। कौन रहेंगे? दुष्यंत चौटाला रहेंगे। 3 अप्रैल 1988 को इनका जन्म हुआ था। 3 अप्रैल 1988 को इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। इनका जन्म कब हुआ था? 3 अप्रैल 1988 को चौटाला गांव में हुआ था। और चौटाला को प्यारे बच्चों क्या कहा जाता है? राजनीतिक नर्सरी कहा जाता है। राज राजनीतिक नर्सरी किसे कहा जाता है? चौटाला गांव सिरसा को राजनीतिक नर्सरी चौटाला गांव सिरसा को कहा जाता है। और हॉकी की नर्सरी आई ना, हॉकी की नर्सरी, तो ये शाहाबाद कुरुक्षेत्र को कहा जाता है। हॉकी की नर्सरी किसे कहा जाता है? शाहाबाद कुरुक्षेत्र को किसकी नर्सरी कहा जाता है? तो शाहाबाद कुरुक्षेत्र को ना हॉकी की नर्सरी कहा जाता है। राजनीति की नर्सरी किसको कहा जाता है? चौटाला सिरसा को राजनीति की नर्सरी कहा जाता है। दुष्यंत चौटाला का जन्म कब हुआ? 3 अप्रैल 1988 को दुष्यंत चौटाला का क्या हुआ था? जन्म हुआ था। कब हुआ था? 3 अप्रैल 1988। और इन्होंने 9 दिसंबर 2018 को एक पार्टी बनाई थी, जन नायक जनता पार्टी। जन नायक जनता पार्टी का गठन कब किया? तो जन नायक जनता पार्टी का गठन इन्होंने 9 दिसंबर 2018 को किस पार्टी का गठन किया था? जन नायक जनता पार्टी का गठन किया था, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं पवन भारद्वाज जी, ये भी हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। तो 9 दिसंबर 2018 को जननायक जनता पार्टी का गठन किसने किया था? तो 9 दिसंबर 2018 को जननायक जनता पार्टी का गठन किसने किया था प्यारे बच्चों? तो 9 दिसंबर 2018 को जननायक जनता पार्टी का गठन किया था दुष्यंत चौटाला ने। जननायक जनता पार्टी का गठन कब किया था? 9 दिसंबर। एक ज्योग्राफी की है ना, मैं धर्मेंद्र सर है, दिल्ली के मुखर्जी नगर के टीचर है प्यारे बच्चों, उनकी कंप्लीट ज्योग्राफी आज अपलोड करवा देता हूँ, ठीक है। कंप्लीट ज्योग्राफी उनकी आज अपलोड करवा देता हूँ, सारी की सारी ज्योग्राफी है ना, इंडिया और वर्ल्ड ज्योग्राफी धर्मेंद्र सर की आज अपलोड करवा देता हूँ इस बैच में। सर जी नमस्ते, gram sachiv के लिए इंडिया जीके की मैराथन, ठीक है सतीश भाई ले लेंगे। Kiran ji good afternoon. Sir ji पर पीर नौ गजा की अंबाला में मानी जाएगी, अंबाला और शाहबाद के बीच में अंबाला में काउंट होगी वो, ठीक है। तो ये 9 दिसंबर 2018 को वहाँ पर मन्नत पूरी होने के लिए घड़ी चढ़ाई जाती है, ठीक है। तो ये आप भी घड़ी बोल दो, परमात्मा सुनेगा आपकी। चौटाला को राजनीतिक नर्सरी कहा जाता है, हॉकी की नर्सरी शाहबाद कुरुक्षेत्र को। और प्यारे बच्चों दुष्यंत चौटाला है ना, आज तक छह डिप्टी सीएम हुए हैं, इनमें सबसे कम उम्र के डिप्टी सीएम कौन है? सबसे कम उम्र के के डिप्टी सीएम कौन रहेंगे? दुष्यंत चौटाला रहेंगे। और प्यारे बच्चों 2015 में ना ये एमपी बने थे हिसार से, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या हिसार से क्या बने थे ये? सांसद बने थे। तो प्यारे बच्चों मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कब बने थे? 2015 में। और इन्होंने किसको चुनाव हराया था? चौधरी कुलदीप बिश्नोई को चुनाव हराने का काम किया था। और उस टाइम है ना, अगर आपसे क्वेश्चन कोई बनेगा ना तो ये क्वेश्चन बनेगा, ये सबसे कम उम्र के एमपी हुआ करते थे, सबसे कम उम्र के क्या हुए थे, मात्र 27 वर्ष की उम्र में क्या बन गए थे, ये एमपी बन गए थे। तो सबसे कम उम्र के एमपी बनने का गौरव भी किसको प्राप्त था? तो इनको प्राप्त। सीमा के लिए सर मैं कोचिंग के लिए फतेहाबाद आई थी, कोचिंग के लिए घर वाले जाने नहीं देते अकेले को। ये तो होता है सीमा गुजर जी, घर वालों को बताना होता है ना, कोई दिक्कत नहीं कि लाने देते। हाँ मैं मानता हूँ, ठीक है, जाने, हाँ कही सर जी रिक्वेस्ट है जल्दी आज ही करवा देते हैं ज्योग्राफी, आज ही मैं अपलोड करवा दूंगा, अभी पास वेट करना, कल आपकी कंप्लीट ज्योग्राफी शिवाज सर की लाइव चलती रहेगी और उन सर की दिल्ली की मुखर्जी नगर की बेस्ट फैकल्टी है धर्मेंद्र सर, तो उनकी ज्योग्राफी कंप्लीट है ना, मैं अपलोड करवा दूंगा, ठीक है, ठीक है, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो चौधरी कुलदीप बिश्नोई है ना, ये एमपी भी रह चुके हैं, सांसद, ये मतलब ये कुलदीप बिश्नोई को इन्होंने चुनाव हराया था, किसने? ए, मतलब दुष्यंत चौटाला ने, सबसे कम उम्र के। अभी प्यारे बच्चों इन्होंने ना सत दुष्यंत चौटाला ने सताईस अक्टूबर 2019 को शपथ ली है। तो इनके पास कौन कौन से डिपार्टमेंट रहेंगे? एक तो इनके पास श्रम एवं रोजगार रहेगा, क्या रहेगा? श्रम एवं रोजगार वाला, नागरिक आपूर्ति, नागरिक आपूर्ति डिपार्टमेंट रहेगा, ठीक है। और आपका पेपर है ना पंचायती राज का, तो पंचायती राज है ना मामले भी ये संभालेंगे, जैसे चकबंदी हो गया, ठीक है, और सार्वजनिक सार्वजनिक निर्माण हो गया, सार्वजनिक निर्माण हो गया, ठीक है। और कौन से संभालेंगे? आपदा एवं आपका, आपदा एवं आबकारी, आपदा एवं एवं आपदा एवं आबकारी आबकारी प्रावधान, ठीक है, ये भी कौन संभालेंगे? दुष्यंत चौटाला संभालेंगे। और श्रम एवं रोजगार में ना इनकी सहायता कौन करेंगे? अनूप धानक करेंगे। और अनूप धानक है ना, इनका विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? उकलाना है। और स्वतंत्र में इनके पास कौन सा रहेगा? म्यूजियम रहेगा। तो ये कौन है? दुष्यंत चौटाला के बारे में रहेगा, ठीक है। यहाँ से भी क्वेश्चन आगामी एग्जाम में पेपर में क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे, ठीक है। तो किरण जी आज से बात होके हो जाएगी, चिंता मत करो। तो श्रम एवं रोजगार, नागरिक आपूर्ति, पंचायती राज, चकबंदी, सार्वजनिक निर्माण, आपदा एवं आबकारी प्रबंधन, ये सारे के सारे कौन संभालेंगे? ये दुष्यंत चौटाला संभालेंगे। तो दुष्यंत चौटाला है ना, अगर आए ना, जितने भी आज तक हरियाणा के डिप्टी सीएम हुए हैं ना, तो सबसे कम उम्र के डिप्टी सीएम कौन रहेंगे? दुष्यंत चौटाला रहेंगे। 2015 में जब ये एमपी बने थे ना, तो मात्र 27 वर्ष की उम्र में एमपी बनने का भी रिकॉर्ड किसके नाम था? दुष्यंत चौटाला के नाम था। तो यहाँ से आगामी एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन प्यारे बच्चों बनेगा। तो हरियाणा के छह उप मुख्यमंत्री आपको बताए हैं प्यारे बच्चों। पहला कौन था? चांदराम था। वो चांदराम से भी क्वेश्चन आएंगे। चांदराम का संबंध पूछे तो झज्जर से था। और चांदराम है ना, राव वीरेंद्र सिंह के टाइम में बने। 1923 में जन्म हुआ, 2015 में मृत्यु हुई। 1923 में एक पार्टी भी बनी थी, यूनियनिस्ट पार्टी। 1924 में जमींदारा लीग बनी। 1925 में आप पढ़ोगे काकोरी नामक जो कांड हुआ था, और इसका नाम अभी बदल दिया गया है। 1925 में ये आप पढ़ोगे प्यारे बच्चों सीडी कैंट बैंक बना। तो जीके को रिलेट करके पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं। गुरुजी मंडल वाइज ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ब्रांड एम्बेसडर हो जाएगा, कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, आप चिंता मत करो रोहित जी, ठीक है। तो यहाँ से आगामी एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आपका गलत है नहीं होना चाहिए। अभी प्यारे बच्चों तीन हरियाणा के ऐसे व्यक्ति है जो हरियाणा के तो है लेकिन वो मुख्यमंत्री किसी और जगह के बने हैं। उनमें नाम आता है अरविंद केजरीवाल का। किसका नाम आता है? अरविंद केजरीवाल का नाम आता है। किसका नाम आता है? अरविंद केजरीवाल का नाम आता है। एक नाम आएगा उसमें श्रीमती सुषमा स्वराज का नाम आता है। श्रीमती सुषमा सुषमा स्वराज का नाम आता है। श्रीमती सुषमा स्वराज का नाम आता है, ठीक है। एक इसमें नाम आएगा प्यारे बच्चों, श्री अरविंद केजरीवाल हो गया, सुषमा स्वराज हो गया, सुचेता कृपलानी, सुचेता कृपलानी, सुचेता कृपलानी, ठीक है। तो पहले तो इनका संबंध पता होना चाहिए। अरविंद केजरीवाल का संबंध प्यारे बच्चों सिवानी से रहेगा, और सिवानी एक बार हिसार में घोषणा की गई थी लेकिन है नहीं, भिवानी में रहेगा। सुषमा स्वराज का संबंध पूछे तो अंबाला कैंट से रहेगा, अंबाला कैंट से रहेगा। सुचेता कृपलानी का भी संबंध अंबाला से रहेगा। कहाँ से रहेगा? अंबाला से रहेगा। अरविंद केजरीवाल कहाँ के सीएम बने हैं? अरविंद केजरी केजरीवाल जी है ना, केजरीवाल जी दिल्ली के सीएम है। कहाँ के सीएम बने हैं? दिल्ली के वर्तमान में भी है। सुषमा स्वराज भी कहाँ की सीएम बनी थी? दिल्ली की सीएम बनी थी। और सुचेता कृपलानी कहाँ की सीएम बनी थी? उत्तर प्रदेश की सीएम बनी थी। कहाँ की सीएम बनी थी? उत्तर प्रदेश की सीएम कौन बनी थी? तो सुषमा स्वराज बनी थी। तो ये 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 प्यारे बच्चों हरियाणा से ना होते हुए बिना मतलब भारत में किसी राज्य के क्या बने हैं सीएम, तो केजरीवाल के नाम अनोखा रिकॉर्ड है। तो ये लगातार लगातार तीन बार दिल्ली के सीएम रह चुके हैं, वर्तमान में भी है, लगातार तीन बार दिल्ली के सीएम रह चुके हैं। एक बार तो महज प्यारे बच्चों उनचास दिन के लिए यानी पचास से कम दिन के लिए बने थे और कांग्रेस के साथ इन्होंने अलायंस किया था और बाद में कांग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया, इनकी सरकार गिर गई। और बाद में प्यारे बच्चों क्या हुआ था, चुनाव हुआ था, सत्तर में से ना सड़सठ सीटों पर अरविंद केजरीवाल ने चुनाव जीता था और दोबारा अभी चुनाव हुआ था उसमें सत्तर में से इकसठ सीटों पर अरविंद केजरीवाल ने क्या जीता है, चुनाव जीता है। तो हरियाणा से होकर ना दिल्ली के लगातार तीन बार क्या बन चुके हैं सीएम। आप पढ़ते हो RTI right to information, right to information act है ना, वो किसकी देन रहेगा? तो आपका एक आगामी एग्जाम में राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है ना, वो अरविंद केजरीवाल की ही देन है। ठीक है सर, haryana gk इंडिया जी के आपके नोट्स बहुत अच्छे हैं, सफिशियंट है। हाँ, और नोट्स के साथ सचिन जी बुकें भी पढ़ना जरूरी है। बुकों को अपनी सबसे अच्छी दोस्त बना लो, बुकें कभी धोखा नहीं देती। आपका दोस्त आपको धोखा दे सकता है लेकिन जिंदगी में कभी बुक आपको धोखा नहीं देगी, इस बात का ध्यान रखना। ठीक है, नहीं सीमा जी उनकी नहीं हो सकती, माफ़ी चाहेंगे। ठीक है, तो सुचेता कृपलानी का संबंध शायद उड़ीसा का भी मुख्यमंत्री हरियाणा से। ठीक है, तो वो प्यारे बच्चों हाँ बिल्कुल आप जैसे आपने पढ़ा होगा ना, ठीक है, वो मुख्यमंत्री में से अलग आएगा। ये केजरीवाल हो गया, दिल्ली का हो गया, ठीक है, अरविंद केजरीवाल सिवानी से है, श्रीमती सुषमा स्वराज अंबाला कैंट से है और सुचेता कृपलानी कहाँ से रहेंगे? तो सुचेता कृपलानी का भी संबंध अंबाला से है। और सुचेता कृपलानी है ना, कहाँ की सीएम बनी थी? उत्तर प्रदेश की। यहाँ से आता है किसी भी राज्य की, किसी भी राज्य की, किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री है ना सुचेता कृपलानी होती थी, जिनका संबंध कहाँ से होता था? अंबाला से होता था। हम कहाँ से होता था? अंबाला से होता था। प्रोफेसर गणेशी लाल के बारे में भी सुना होगा, उड़ीसा के राज्यपाल। जैसे यहाँ से प्यारे बच्चों क्वेश्चन आगामी एग्जाम में किरण बेदी के बारे में भी सुना होगा, ठीक है, दिल्ली से इनको भी अरविंद केजरीवाल ने क्या हरा दिया था? चुनाव हरा दिया था। ठीक है, निशा उनकी मतलब जो सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया उनका, दो तीन क्लासें रहती है उनका लेजर करवाया मैडम ने, निशा जो दीपाली मैम ने, ठीक है। तो सुचेता कृपलानी का संबंध अंबाला से रहेगा, सुषमा स्वराज का संबंध अंबाला कैंट से रहेगा। और सुषमा स्वराज है ना दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री मानी जाती है। अगर आपसे पूछे दिल्ली के, दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, तो दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, तो सुषमा स्वराज है ना, ये दिल्ली की क्या थी, पहली महिला मुख्यमंत्री थी, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आता है प्यारे बच्चों, सुषमा स्वराज के नाम कौन सा रिकॉर्ड बना था, तो सुषमा स्वराज है ना ये दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री थी। और सुचेता कृपलानी क्या थी, किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी। उत्तर प्रदेश की महिला मुख्यमंत्री बनने का गौरव किसके पास था, तो हाँ सुशीला जी अब आपके कमेंट आ रहे हैं। राजवीर जी ठीक है, आपकी ये चीज़ मैं मानता हूँ। तो दिल्ली की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी, सुषमा स्वराज बनी। और किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी, यूपी की सुचेता कृपलानी बनी। और केजरीवाल है ना लगातार तीन बार दिल्ली के क्या रह चुके हैं सीएम। अभी वर्तमान में भी दिल्ली के सीएम कौन है, अरविंद केजरीवाल है। मीडिया उनको चाहे कुछ भी बताए, लेकिन दिल्ली में प्यारे बच्चों आज भी है ना केजरीवाल के ईमानदारी की कसीदे पढ़े जाते हैं। मीडिया है ना इनकी सीटें कभी ऊपर नहीं दिखाता। मीडिया ने हमेशा इनको तीनों चुनावों में हराया था, लेकिन तीनों बार कौन जीते हैं, अरविंद केजरीवाल जीते हैं। तो प्यारे बच्चों आपसे क्या है, मतलब इस टॉपिक को इसलिए इतना डिटेल में पढ़ाया, वैसे तो छह नाम याद कर लोगे ना तो भी बहुत है। आज तक है ना मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री या हरियाणा से बाहर के मंत्री केवल ऐसे याद करने हैं। देखो दस आज तक हरियाणा में व्यक्तिगत रूप से दस क्या बन चुके हैं, सीएम बन चुके हैं। आज तक हरियाणा में व्यक्तिगत रूप से कितने सीएम बन चुके हैं, दस सीएम बन चुके हैं। दो सीएम थे वो तो डिप्टी सीएम भी रह चुके हैं। तो छह में से दो काट दो, चार छः चार दस और चार चौदह और तीन ये सत्रह नाम याद कर लेना हरियाणा के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री। शीला दीक्षित, शीला दीक्षित भी प्यारे बच्चों महिला सीएम थी। शीला दीक्षित है ना, ये भी दिल्ली की उषा जी मुख्यमंत्री थी। और शीला दीक्षित को चुनाव हराया था अरविंद केजरीवाल ने। शीला दीक्षित को हराकर ना चुनाव हराया था। दिल्ली की मुख्यमंत्री होते हुए भी अरविंद केजरीवाल उनके सामने से चुनाव लड़े और बाद में अरविंद केजरीवाल नरेंद्र मोदी जी के सामने वाराणसी से भी एमपी का चुनाव लड़ने गए थे और वहां उनकी हार होती है। Good afternoon Anisha Yadav ji, good afternoon. तो ये चीज़ें हैं प्यारे बच्चों, आगामी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेज रहेंगे, ठीक है। तो छह उप मुख्यमंत्री डॉक्टर पहला चांदराम, मंगल सेन और बनारसी दास गुप्ता, हुक्म सेन, हुक्म सिंह और चंद्रमोहन बिश्नोई और दुष्यंत चौटाला। तो ये चीज़ें आगामी एग्जाम में आएगी। ये डिटेल में इसलिए आपको करवाया है ताकि आगामी एग्जाम में क्वेश्चन बने तो आपका कोई गलत है नहीं हो। ये था आज का हमारा टॉपिक है। तो प्यारे बच्चों आज का टॉपिक आपको कैसा लगा? शाम को ना मैं कोशिश करूंगा एक एक्ट वाली है ना पटवारी वगैरह की एक क्लास यूट्यूब पर आपको डाल दूँ। तो आज के लिए प्यारे बच्चों इतना ही रहेगा। कल आपसे दोबारा रूबरू होंगे, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज की क्लास आपको कैसी लगी, क्लास समझ आई या नहीं आई। तो प्यारे बच्चों जब तक आप बताओगे नहीं ना तो हमें पता नहीं चलेगा। और तैयारी करते रहिए, नेगेटिविटी से थोड़ा दूर रहिए। This is my first class I thank you, welcome Sushila ji, ठीक है, उषा ओके सर, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है, कल आपसे दोबारा रूबरू होंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, लव you all.